आही गया तुम्हारे भाई के पास फैरबोल टैंक और आप इसका लुक देख सकते हो लुक्स में बहुत बढ़ी है लेकिन एमेजॉन पे जब मैंने इसे देखा मुझे देख कैसा फील हुआ कि लुक्स कुछ खास इंप्रेसिव नहीं होगा क्योंकि इस्टेशन फुटपार किया उन सब में यह वाच मेरा फेवरेट है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया तो भाई तुम्हारे भाई के दिल में जगे बनाने वाला यह पहला वाच है और इसमें आपको 1.85 इंच का लार्ज डिस्प्ले देखने को मिल रहा है और नॉर्मल यह आपने स्मार्ट व होड़ भी है इसमें और 8 UI डिजाइन आपको यहां देखने को मिल रहा है साथ ही में 3 गेम है और हाई डिमांड को देखते हुए कैलेकुलेटर को भी इनोंने फिट कर रखा है तो चलिए भी देख लेते हैं और अगर पोडेक्ट पसंद है तो Amazon लिंक नीचे डिस्क्रिप् कलेक्ट है और बॉक्स के तीसे तरौ भी की फीचर ही है उपर के साइप कुछ नहीं लटकाने के लिए रखा है और बॉक्स के पीछे की टरौ भी की फीचरी है और साइड में चालूड करने का panogen को आणड नाम Brexit वैसे में डिस्क्रिप्चन में लिंक देऊंगा सो चलिए भ इस बार बैस्ट रखाए नोने इसका कॉलेटी बहुत बढ़िया लगा और इस काट के पीछे आपको एक बार कोड़ देखने को मिल रहा है जिसे स्कैन करके आप इसके वारेंटी को रेजिस्टर कर सकते हो वन यह का रीप्लेस में वारेंटी आपको प्रवाइट करता है और स्कैन करके भी आप उबाइल आपको डाउनलोड कर सकते हो यह वाउचर यह थ्री मंद्स आफ गाना सब्सक्रिप्शन सो बस दोस्तों पेपर पर कितना ही था और अब एक क्लोश लुक वाच के तरफ सो जैसे कि आप देख सकते वाच का लुक बहुत बढ़ी है और यहां प के साइड उठा रखा है जिस वैसे चलते फिटते वक्त दिवाल से ठुक गया यह किसी ऑबजेक्ट के साथ वाच ठुक गया तो फ्रेम ठुकेगा स्क्रीन सेफ रहेगा और वह भी इन्होंने मेटलिक फ्रेम कर रखा है जिस वैसे फ्रेम को भी कुछ नहीं होगा वाच वाटर रेजिस्ट लिख रखा है और साइड में यहाप आपको दो बटन देखने को मिल रहा है उपर वाला है पावर का नीचे वाला है स्पोर्ट्स और वाच की पर जो आप उपर का फ्रेम देख रहे हो यह पूरा मेटल का है लेकिन इसका जो साइड का फ्रेम है यह जो उपर का साइड एक और होल है यह शायद नॉइस कैंसलेशन माइक हो सकता है टेस्ट करके देखेंगे और पीछे के साइड आपको फायर बोल्ड का ब्रैंडिंग देखने को मिल रहा है एक दम प्लेन बैक रखा है इस बार जादा कुछ लिक्विक के भरा नहीं है प्लास्ट में बैस्ट है हलां कि सिलिकॉन नहीं है यह रबड है और साथी में यहाँ पर आपको मेटलिक बकल देखने को मिल रहा है बकल के उपर इन्होंने फायर वोल्ड के ब्रैंडिंग को प्रिंट कर रखा है और वाच का लेंथ है 450 mm ब्रेथ है 380 mm और वाच को अन करत पर आपको ब्लैक ब्लेजल देखने को नहीं मिलेगा तो आप देख सकते हो फुल बॉडी डिस्प्ले है कि काफी बढ़िया लग रहा है हालाकि उन्होंने ब्लेजल को अपने बाउंटरी के नीचे छुपा रखा है लेकिन यह एक स्मार्ट वर्क लगा मुझेंका कर सकते हो और नीचल बटन है स्पोर्स मोड का शॉटकट तो यहां से आप स्पोर्स मोड कर सकते हो और उपर के क्राउन से आप स्पोर्स मोड को भी अफडाउन कर सकते हो और स्क्रीन के पर अगर आप लॉंग टेच करते हो तो यहां से भी आप वाच फेशिस को चेंज कर स सकते हो brightness को up-down कर सकते हो menu ओर लिस्त लिस्ट आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है इसके बाद आफ द क्रेसंट अब देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है इसके बाद हेलम हलम काफी बढ़ी है देखने में लिख यह है अपना हनीकव मेन्यू जो की बहुत ज़्यादा पॉपुलर है आपको पता ही होगा तो बस दोस्तों यहाँ पर आपको चार मेन्यू स्टाइल ही मिल रहा है लेकिन इन्होंने कहा है एट यू आई एट नहीं है भाई चार यह है तो आप इसमें टोटल थ्री पेमेंट रिसी बारकोट को फिट कर सकते हो उसके बाद आता है फ्लैश सेटिंग्स के अंदर है डिस्प्ले डिस्प्ले के अंदर पहला ऑप्षान है ब्राइटनेस सिलीप तो यहाँ पर आपको मिनिमूम फई सेकंड्स और मैक्शिमूम 30 फिर है मिन्यो फृष राइस टू फिर यह उए हैंड गेशर बैक आने के बाद फिर और रिंग मोड मोड के अंदर आपको वाइबरेशन एएंड रिंग का फीचर्स देखने को मिल तो रहा है लेकिन इस वाच में कोई भी एंगटोन नहीं है बसवाच कारी टोन कभीकभी हर बार नहीं बचता जब watch का मन करेगा तब बजएगा नहीं तो नहीं बजएगा इसके बाद इंटेंसिव यहां पर आपको दो vibration mode मिल रहा है इसके नीचे है dnd mode low power mode इसे on करने से brightness low प्या जाता है और vibration ringtone सब off हो जाता है phone के अंदर है phone ही आएगा और सिर्फ calling के टाइम ही watch का speaker काम करेगा तो भाई इस features को कर लेना इससे watch का battery भी बचेगा और watch के speaker का life भी बढ़ेगा और एक और बात watch का speaker calling के लिए है music सुनने के लिए नहीं है phone reset से आप इसके calling Bluetooth connectivity को reset कर सकते हो इसके नीचे है system जिसके अंदर है restart power of reset इसके बाद आता है about और हम मैंने के बाद अगर आप right side slide करते हो पहला option है activities और इसके नीचे के साइट करने पर आपको पूरे दिन भर का step count calorie burn और exercise का time info देखने को मिल रहा है लेकिन distance track नहीं है वह हो भी होना चाहिए था यहाँ पर इसके बाद आता है heart rate, blood pressure, SPO2, sleep, stress, weather, weather forecast भी काफी बढ़ी है क्योंकि यहाँ पर आपको upcoming 7 days का weather info देखने को मिल रहा है इसके बाद है phone calls, recent calls, date show होता है लेकिन time show नहीं होता कब call आया गया और recent calls आप easily call कर सकते हो dial pad आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है context नाम show होता है number show नहीं होता जिस वह से काफी clean लगता है देखने में और आप चाहो तो यहाँ से भी call कर सकते हो इसके बाद exercise तो उपर आपको 20 sports mode देखने को मिल रहा है और आप plus में जाके अपने favorite sports को इसमें add कर सकते हो लेकिन हा यहाँ पर आपको three games मिल रहा है और इसके बाद है calculator आप देख सकते हो calculator कुछ ऐसा दिखता है और मैंने right side slide करने पर जो भी आपको option दिखा है आप चाहो तो इन सभी को remove कर सकते हो और अपने according align कर सकते हो कि आपको पहले कौन सची है उसके बाद कौन सची है तो यह features best लगा म नहीं तो काम नहीं करेगा और ही पर ही आप जो पाच आइकन देख रहे हो यह है आपके recent activities फिर है menu menu के अंदर आप देख सकतो पहला option है activity phone call heart rate stress sleep blood pressure sp2 exercise exercise record weather message shutter player relaxation timer ai voice alarm stop watch cycle tracking यह वही है menstrual cycle इसके नीचे है flashlight find phone games calculator settings settings वही है जो कि मैंने आपको पहले बता है और अगर आप नीचे के side slide करते हो तो यहाँ पर आपको पूरे दिन भर का notification receive हो रहा है जो भी आपने on कर रखा होगा और जैसे कि आप देख सकते हो कि यह watch Hindi and English language को proper तरी किसे support कर रहा है मैंने multi language के साथ experiment किया था और result आपके सामने है और calling देखोगे तो watch के help से आप call cut कर सकते हो और आप call pick कर सकते हो volume का features है लेकिन यह काम नहीं करता है call pick करने के बाद काम करता है और calling के time watch survive rate ही करता है और कभी-कभी वह ringtone बचता है जो कि आपने अपने phone में ल तो आप call को transfer कर सकते हो अपने mobile में और हाँ यह watch WhatsApp call को भी support करता है calling features को off करने पर भी इस watch में calling का notification receive होता है लेकिन आप सिर्फ call cut कर सकते हो silent features है लेकिन सिर्फ watch silent होता है phone नहीं phone बसता रहता है और calling features को off करने के बाद WhatsApp call शो नहीं करता है watch लेकिन notification आपको time time पर receive होता रहेगा और notification receive होने पर watch शिर्फ वाइबरेट ही करता है display on नहीं होता तो दोस्तों अब देख सकते हो कि मैं भी हूं calling पे और अभी आप सुन सकते हो कि calling के time कैसा माइक experience आपको यह watch प्रवाइट कर रहा है और इसका माइक नहीं यहां पर है तो noise cancellation हो सकता है तो noise cancellation टेस्ट तो बनता है तो दोस्तों यह मेरे पास है जो कि बहुत ही जड़ा नौइस है तो अभी आप सुन सकते हो कि इस नौइस में कैसा माइक experience आपको यह watch प्रवाइट कर रहा है आपको यह watch प्रवाइट कर रहा है और अगर आप सुन सकते हो कि कैसा है इसके speaker performance जैसे कि मैं नौर्मली बात करता हूं ऐसी बात कर रहा हूं बहुत जदा लाओड भी बात नी कर रहा बहुत जदा धीरी भी बात नी कर रहा नौर्मल एवरेज है और 100% volume में मैं यह test कर रहा आपको यह watch प्रवाइट करेगा और इसका speaker भी बहुत बढ़ी है और वाच के उजदा है और वाच के उज़ेर experience लगा मुझे काफी जदा है जिसमें आपको हलका सा भी लैक मैसूस नहीं हो रहा है और अब डाउन स्लाइट करते वक्त भी कभी गलती से टेच नहीं होता है और जब भी आप टेच करोगे तो इसका टेच भी मिस नहीं होता है तो user experience प्रेस लगा मुझे इस watch का और watch का find my phone का feature से एकदम perfect तरीके से काम कर रहा है अगर आपका phone silent में भी रहेगा तब भी बज़ेगा हमेशा बज़ेगा और इस मैं आपको 500 नेट्स का peak brightness देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हो कि मैं sunlight में इस watch का इस्थमाल कर रहा हूँ से हमेशा इसका display on हो जाता है लेकिन हाथ नीचे करने से display off नहीं होता आपने जो time लगा रखा होगा 5-2-30 seconds का वो time खतम होने के बाद ही display off होता है और rotating hand gesture भी एकदम perfect तरीकी से काम कर रहा है जिस विए से आप कुछ भी लिखते परते वक्त हाथ गुमा के time देख सकते हो IP67 का water rating है जो कि आपको 1 meter water resistance प्रवाइड करता है बोले तो आप watch पैनके swimming pool में नदी ताला में डूपकी मार सकती हो कुछ नहीं होगा watch को लेकिन 1 meter से गहरा नहीं जाना वहाँ water pressure होता है watch खराब हो सकता है नॉर्मले आप नहाते वक्त watch के इस्तमाल करो कुछ नहीं होगा watch क और जैसे के आप देख सकते हो इस watch के ऊपर आपको oliphobic coating भी देखने को मिल रहा है जिस वएसे धूर मटी गंदी की easily display के उपर चिपकेगा नहीं आप सुखे कपरों से पोचो साफ हो जाएगा और इस features की होने की वज़े से हलका सा scratch resistance भी बन जाता है watch सो चलिए अभी एक एच्चा monitor accuracy भी कर लेते हैं सो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो starting में थोड़ा उटपटांग दिखाता है लेकिन जब last में final result देता है तो वह आपको एकदम accurate देगा watch का और oximeter का almost accurate आ रहा है तो इस पे आप 90% trust कर सकते हो एच्चा monitor का accuracy काफी बढ़ कर देखो मैं फाइट टेस कर रहा हूं और result आपके सामने है और watch के stress level भी एकदम perfect तरीकी से काम कर रहा है जब भी आप जिम में workout करोगे या फिर running करोगे तब stress level को high दिखाएगा जब आप आप आसी नॉर्मल ही पड़े रहा होगे रिलाक्स करोगे तब नॉर्मल दिखाता है सो चलिए अभी एक step test कर लेते हैं 129 steps 153 steps once more 174 steps ठीक ठीक ही है अभी sports mode का भी चेक कर लेते हैं अब देख सकते हो सब कुछ है 43 steps perfect है सो दोस्तों जैसे के आपने देखा step का accuracy बहुत बढ़िया है और distance track के बारे में बात करें तो ये भी आपको 80% accuracy प्रवाइट करेगा और हाँ सिर्फ भागते दौरते वक्त ही calculate करता है normally bike riding के time calculate नहीं करता और calorie burn भी watch का काफी बढ़िया है 80% आप इस पर trust कर सकते हो लेकिन दोस्तों एक problem है इस watch में जब आपके phone में location on रहेगा और phone pocket में रहेगा तभी इसका step, distance और calorie burn काम करता है without phone काम नहीं करता इस watch में सिर्फ एक ही issue मुझे देखने को मिला इसके अलावा सब कुछ बढ़िया है तो अगर आप एक sports person हो और running, jogging के tracking के लिए आप एक smart watch ढून रहे हो तब मैं आपको recommend नहीं करूँगा कि आप इसे खरीदो battery backup देखोगे तो इसका भी सारे watch की तरह ही है calling के साथ two days का battery backup मुझे provide किया मैं approach दिन में 45 minute calling के लिए इसके इसके इस्तमाल कर रहा था और मैंने सारे ही alerts को off कर रहा था 100% brightness में मैं इसके इसके इस्तमाल कर रहा था तो two days का battery backup according to me best है और without calling approach 4-5 days का battery backup ये watch आपको provide कर देगा तो इसका battery backup काफी बढ़िया है और इसका charging time में approach 2 hours 10 watt charger से और मेरी पर आप से ही request रहेगी कि आप 10 watt charger का ही इस्तमाल करे उससे इसका battery रहेगा safe नहीं तो जल्दी धिरे धिरे battery का life कम होने लगेगा mobile app वही है डेफिट जिसके home में आपको पूरा health related information देखने को मिल जाएगा और second option में आप देख सकते हो कि watch आपके phone के साथ connect है नहीं और watch में charge कितना है फर्स्ट option है watch faces इसके edit में आपको watch faces customization का features मिल रहा है तो आप देख सकते हो आप watch के background में कोई भी wallpaper लगा सकते हो जो भी आपका मन करें लेकिन हाँ live wallpaper इस watch में support नहीं करता है और साथी में आप time के position को up-down कर सकते हो और update, heart rate, step, sleep को add कर सकते हो या आप remove कर सकते हो साथी में आप time का color change कर सकते हो पस इतना ही customization देखने को मिल रहा है और watch faces के ही last option में आपको face gallery देखने को मिल रहा है तो इहीं पर ही है सारे cloud watch faces आप देख लो आपको कुन सा पसंद आया Christmas के थोड़े नए watch faces को इस बार Deffitt ने add किया है और नहीं पर ही पहला option है notification तो यह watch आपको सारे social media account का notification प्रवाइट कर रहा है फिर है alarm shutter e-card, e-card से आप payment receive का barcode सेट कर सकते हो तोटल तीन barcode आप सेट कर सकते हो फिर है contacts तो इसमें आप टोटल 8 contacts set कर सकते हो इस उपर का जगए नहीं है फिर है others, others के अंदर है आपको सारे reminders available मिल जाएगा आपको जो मन करें आप उसे on कर देना लेकिन हा continue start rate को आपको गलती से भी on नहीं करना है क्योंकि यह battery बहुत ज़दा खीचता है अपरोक्स एक दिन का battery का up-down देखने को मिलेगा इस एक features के on-off करने पर ही और last option में आप गोल सेट कर सकते हूँ कि आपको एक दिन में कितना step चलना है सो ठैंक दोस्त अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लेगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूले and don't forget to subscribe तो चलिए मिलता हो अगले वीडियो में